हेलो एवरीवन, कैसे हो आप? I hope आप सब मजे में होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे मार्केट एनालिसिस में Nifty, bank Nifty, finnifty का, साथ में Breakout stocks भी। बैंक Nifty, finnifty की कल दोनों की कल वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी रहेगी, because Wednesday को हॉलीडे है, तो इसलिए बैंक निफ्टी भी कल ऑप्शन की एक्सपायरी रहेगी। और साथ में हम डिस्कस करेंगे अलग अलग सेक्टर से Breakout stocks. तो पहले आप देखिए यहाँ पर इंडिया विक्स का चार्ट देखिए। इंडिया विक्स का चार्ट मैंने आपके साथ ये लाइव स्ट्रीमिंग में फ्राइडे को भी डिस्कस किया था कि विक्स को अगर विक्स डाउन है या अप है, उसको सिर्फ ऐसे मत देखिए कि इन मार्केट में भी गिरावट आएगी या मार्केट बढ़ेगी। विक्स का काम होता है कि आपको देखना है कि उसको एनालिसिस करना है कि मार्केट में कितना वोलेटिलिटी है। तो सिर्फ इसको वोलेटिलिटी के पर्पज से देखिए कि अगर विक्स बिल्कुल डाउन रहता है, स्लो रहता है, तो साइडवेज रहता है, तो फिर मार्केट में भी स्लो मोमेंटम आती है। लेकिन अगर विक्स इंक्रीज होता है तो मार्केट में वोलेटिलिटी बढ़ती है, मोमेंटम फास्ट आते हैं, मोमेंटम तेज आते हैं। तो इसलिए विक्स को सिर्फ वोलेटिलिटी के तरफ से देखिएगा, तभी आपका एनालिसिस और बेटर रहेगा। तो मैंने आपको पूरा एग्जाम्पल के साथ भी वहाँ पे फ्राइडे के लाइव स्ट्रीमिंग में समझाया था। तो ब्रेकआउट स्टॉक डिस्कस करने से पहले हम एक बार देखिए मार्केट के एनालिसिस में ये तीनों इंडेक्स का चार्ट देख लेते हैं। बैंक निफ्टी का चार्ट देखिए आप, बैंक निफ्टी में चार्ट देखिए, मंथ ये लाइफ टाइम हाई के ब्रेकआउट है। इवन आप देखोगे एफ I D I की कोई ज़्यादा बड़ी नेट बाइंग नहीं थी आज, उसके बावजूद भी काफ़ी अच्छा मोमेंटम था, ब्रेकआउट आ गया। दोनों देखिए नेट बाइंग है, लेकिन कोई ज़्यादा बड़ा नहीं, फ्लैट है। डी I seven hundred के पास और F I one fifty crore के पास, दोनों नेट में बाइंग में है। तो ये मैंने देखिए आपके साथ फ्राइडे की लाइव स्ट्रीमिंग में भी डिस्कस किया था कि बैंक निफ्टी क्या है, अप ट्रेंड में है। ये यहाँ पे हायर हाई बनाता जा रहा है। काफ़ी लोगों को ये चीज़ पता ही नहीं है, वो लग रहे हैं, उनको लग रहा है कि बैंक निफ्टी डाउन ट्रेंड में है। लेकिन मैंने आपको फ्राइडे क्या उससे पहले भी कई बार बताया कि बैंक निफ्टी अप ट्रेंड में है। ये देखिए हायर लो बनाता जा रहा है, आपको ये देखिए बॉटम बनाता जा रहा है। तो बॉटम को आइडेंटिफाई करना है, फिर वहां से आपको एक बेस्ट एंट्री, best stocks में एंट्री भी करनी है। अभी बात कर लेते हैं इसका इंट्राडे चार्ट के पर्पज से। और फ्राइडे को हमने ये भी डिस्कस किया था कि ये देखिए, ये जैसे ही अगर उस वीक का हाई का ब्रेक करेगा वीकली का, तो उसके बाद ये देखिए कि वीकली का अगर हाई ब्रेक करेगा तो एक फास्ट मोमेंटम आने के चांसेस रहेंगे। तो वैसा ही कुछ देखने को मिला। आपको फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे और थोड़ा सा बेटर समझा देते हैं। फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम देखिए कि आप यहाँ पे आज bank Nifty gap up open हुआ, उसके बाद थोड़ा नीचे भी गया। तो जैसे जब फिर मॉर्निंग का जैसे फास्ट द्वारा ये हाई ब्रेक हुआ, उसके बाद से कंटिन्यू चलता गया। और ये जब फाइनल ये ब्रेकआउट आ गया था फ्राइडे के हाई का, उसके बाद ये थोड़ा सा यहाँ सस्टेन रहा और फिर कंटिन्यू अपसाइड चलता गया और life time high, new life time high बना दिया। अब बात कर लेते हैं कल इसका वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी है, तो कल बेस्ट एंट्री पर्पस क्या रहेगी। इन केस कोई गैप डाउन होता है होता है या ये कंटिन्यू नीचे जाता है, तो एक बेस्ट एंट्री बाइंग साइड में रहेगी फोर्टी एट सेवन हंड्रेड के पास, और दूसरी एंट्री रहेगी फोर्टी नाइन के लेवल के पास। सेल ऑन राइज तब कीजिए या तो कहीं ऊपर के लेवल से फिफ्टी थाउजेंड के लेवल के आसपास से कुछ अगर सेल सेटअप दिखाई देता है, क्योंकि ये इस वीक के टारगेट रहने चाहिए फिफ्टी के लेवल तक के उसके आसपास। इन केस मान लीजिए कल ये थोड़ा सा फ्लैट ओपन होता है तो आपको फोर्टी नाइन टू हंड्रेड के नीचे आप सेल राइज कर सकते हो, लेकिन आज के हाई के स्टॉप लॉस के साथ। तो ये थोड़ा सा रिस्की ट्रेड लेगा, लेकिन तो बट फिर टारगेट भी आपके नीचे साइड में थोड़ा स्मॉल ही रहना चाहिए फोर्टी नाइन का और then forty eight seven hundred. ये लेवल का नोट रखिए, कल या फिर इस वीक में कभी भी ये फोर्टी एट सेवन हंड्रेड के आसपास बैंक निफ्टी आता है तो ये एक अच्छा बेस्ट बाइंग लेवल रहेगा, इस लेवल को नोट करके रखिएगा। तो ये बैंक निफ्टी में आप ऐसे लेवल टू लेवल ट्रेड कर सकते हो, इसमें शॉर्ट टर्म के टारगेट रहने चाहिए फिफ्टी थाउजेंड के लेवल के आसपास के लिए। अब बात कर लेते हैं निफ्टी का चार्ट। तो निफ्टी का भी देखिए हमने मैंने आपको ये टेलीग्राम पर भी डाला था, ये अपने पब्लिक टेलीग्राम पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने आपको कहीं डाला था, ये लास्ट वीक में, तो आप एक बार चेक कर लेना इसका। तो यहाँ पे हमने डाला था कि ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड और ट्वेंटी टू फोर फिफ्टी का एक सपोर्ट लेवल है। तो ये देखिए फ्राइडे को कंटिन्यू डाउन गया, फोर हंड्रेड के पास जो इसका लो बना था वहीं से इसका देखिए लो बना, और आज गैप ओपन होने के बाद जैसे ये थोड़ा सा मॉर्निंग में वोलेटिलिटी रही, तो ये जैसे हम इंडिया विक्स की बात कर रहे थे तो उसका पर्पज यही आपको देखने को मिलता है कि वोलेटिलिटी देखने को मिलती है, तो इंडेक्स में फिर वोलेटिलिटी देखने को मिलती है। तो ये गैप ओपन हुआ, इसने फर्स्ट फाइव मिनट का ब्रेक किया, लेकिन फिर then लो भी ब्रेक किया, वापस ये जब दोबारा ये सस्टेन हो गया फिर मॉर्निंग के हाई के ऊपर, उसके बाद कंटिन्यू ये चलता गया, क्योंकि बैंक निफ्टी के बैंकिंग स्टॉक से इसमें सपोर्ट देखने को मिल रहा था। अब बात कर लेते हैं कि इसमें फर्स्ट अगर बाइंग साइड में कैसा बेस्ट एंट्री रहेगा। एक तो ये एंट्री रहेगा अगर ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड के पास मिल जाता है तो बेस्ट एंट्री लेवल, और दूसरा फिर फोर फिफ्टी या फोर हंड्रेड के पास। अप साइड में टारगेट रहने चाहिए इसमें, अगर आपका फर्स्ट टारगेट रहना चाहिए, अगर आपने इन केस इसको ले रखा है तो then target should be twenty two seven hundred और ट्वेंटी टू एट हंड्रेड के पास के, ये आपके बाइंग साइड में अप साइड में रेजिस्टेंस फेस करने को देख मिल सकता है, ये आपके टारगेट रहने चाहिए। सेल तभी कीजिएगा अगर ये कंटिन्यू मान लीजिए सिक्स हंड्रेड के नीचे निकलता है, तब आप इसको सेल राइज करके चल सकते हो एक स्मॉल सा एस एल लेकर। और कल के लिए अगर ये ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड मिल जाता है बाइंग, तो वहाँ पे एक अच्छा बाइंग जोन रहेगा। अब बात कर लेते हैं finnifty का, फिर हम उसके बाद बात करते हैं स्टॉक्स का। finnifty का भी चार्ट आपको आपको कुछ सेम लगभग देखिए बैंक निफ्टी की तरह ही मिल जाएगा। इसमें भी देखिए ये हायर हाई बनाता जा रहा है, और देखिए इसमें आज भी इसमें न्यू लाइफ टाइम हाई बन गया finnifty में। तो इसको अगर हम फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे देखते हैं क्योंकि कल इसकी भी वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी रहेगी। तो इसमें एक बेस्ट एंट्री लेवल रहेगा बाइंग साइड में ट्वेंटी वन सिक्स ट्वेंटी के पास और then दूसरा ये ट्वेंटी वन फाइव ट्वेंटी के पास। तो ये दो इसमें बेस्ट एंट्री लेवल रहेंगे। अगर इन केस यहाँ पे मिल जाता है ये इस वीक में या फिर कल मिल जाता है तो बहुत बढ़िया। सेल इसमें तभी करके चलिएगा अगर ये ट्वेंटी वन सेवन थर्टी के नीचे कंटिन्यू सस्टेन रहता है तभी सेल करना, अदरवाइज इसको बाइंग साइड में ज़्यादा बेटर करोगे। अगर बाइंग साइड में कुछ भी अपॉर्चुनिटी मिलती है या फिर लेवल के पास, ये जो मैं लेवल डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ पे सस्टेन होना चाहिए, थोड़ा सा कैंडल फॉर्मेशन होनी चाहिए, कुछ ऐसे बुलिश कैंडल बननी चाहिए थोड़ा साइडवेज होने के बाद, तब फिर आप उसमें ट्रेड प्लान कीजिए। अप साइड में देखिए ऊपर कोई रेजिस्टेंस नहीं है तो आपको टारगेट लेके चलना है psychology level twenty one nine hundred और ट्वेंटी टू थाउजेंड के ये आपके टारगेट रहने चाहिए। तो जब भी आप अप साइड में जा रहे हो कोई रेजिस्टेंस नहीं है तो वहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का जरूर यूज़ कीजिए। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज़ कैसे करते हैं कि जैसे यहाँ पे देखिए ये आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस था जहाँ पे इसने बार बार सपोर्ट लिया, फिर यहाँ सपोर्ट लिया, तो ये ट्रेलिंग स्टॉप लॉस था। फिर यहाँ पे अभी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ये ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड का, तो अगर कोई बाइंग साइड में है तो आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रहना चाहिए ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड का। तो I hope आपको निफ्टी बैंक निफ्टी और निफ्टी के लेवल चार्ट आपको समझ आ चुके हैं। अब बात कर लेते हैं ब्रेकआउट स्टॉक्स की। तो जैसे बैंक निफ्टी में देखिए मोमेंटम है तो फर्स्ट स्टॉक है, sorry bank Nifty banking stock से तो बैंक ऑफ बड़ौदा। ये स्टॉक भी मैंने आपको लास्ट अभी थर्सडे को हमने डिस्कस किया था जब ये कैंडल बना था कि ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिल रहा है इसमें बिल्कुल ही ट्रेंड लाइन से पहले ही। तो और आपको लेवल भी दिया था अगर टू सिक्सटी फाइव मिल जाता है तो एक बेस्ट बाइंग लेवल रहेगा, तो टू सिक्सटी फाइव के लेवल को वॉच करना। तो आज एग्जैक्टली इसका टू सिक्सटी फाइव लो बना है और हाई बन गया है इसका टू सेवेंटी फोर का। तो इसमें अगर कल को ये टू सेवेंटी के आसपास मिल जाता है, to seventy two sixty eight के पास, तो वो एक बात अच्छा बाइंग लेवल रहेगा। टारगेट इसमें रहने चाहिए ये इस वीक के या फिर नेक्स्ट वीक तक two seventy five two eighty five तक के ये आने वाले शॉर्ट टर्म के टारगेट रहने चाहिए। तो जितना इसको डिप में बाई करोगे उतना आपका रिस्क रिवॉर्ड बेटर रहेगा। स्टॉप लॉस आपका रहना चाहिए टू सिक्सटी थ्री के बिलो के नीचे। इसी सेक्टर का अगर आप बात करें तो दूसरा स्टॉक भी देख सकते हो, जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ये भी हमने लास्ट वीक डिस्कस किया था कि अगर एट हंड्रेड के लेवल के आसपास मिल जाए तो वो आपका एक अच्छा इसमें बाइंग लेवल रहेगा। तो लास्ट टू ट्रेडिंग सेशन जो आप देख रहे हो इसने एट हंड्रेड का सपोर्ट भी लिया है। तो अगर फिर से कहीं आठ सौ दस के आसपास मिल जाता है एट हंड्रेड के आसपास, तो फिर से इसमें अच्छा बाइंग लेवल रहेगा। रिस्क रिवॉर्ड अपना वन एट टू टू रखे जो भी आप ट्रेड प्लान करोगे। एक और सेक्टर है जैसे मैंने आपको देखी आई ओ सी दिया था, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन। तो ये मैंने आपको देखिए यहाँ पर पब्लिक टेलीग्राम पर एक आपको एज ए डेमो कॉल भी दे दिया था इसमें। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि और इसमें जो आपको कॉल ऑप्शन दे दिया था और फ्राइडे को दिया था ये देखिए यहाँ पे इसका जब इस स्टॉक ऑप्शन का प्राइस था टू के पास। और आपको एक चीज़ आप नोटिस करोगे तो आप देखिए कि यहाँ पर बिल्कुल साइडवेज था, कोई मोमेंटम नहीं था फ्राइडे को। तो फ्राइडे को आपको रिकमेंड किया था तो और वो स्टॉक ऑप्शन टू वाला फोर पॉइंट टू जीरो तक चला गया, हमारे टारगेट अचीव हो गए आज ही। तो इसमें नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में हमारे टारगेट अचीव हो गए। तो ऑप्शन में जब भी आप देखिए कोई ट्रेड लेते हो तो अगर आप ब्रेकआउट से पहले आइडेंटिफाई कर लेते हो तो वहाँ पे क्या रहता है, आपका रिस्क कम रहता है, क्योंकि जब ब्रेकआउट आ जाता है उसके बाद वॉलेटिलिटी बढ़ जाती है स्टॉक्स में और ऑप्शन के प्रीमियम भी हाई होते हैं और ऑप्शन के प्रीमियम में बड़ा वॉलेटिलिटी देखने को मिल जाता है, जिससे आपका रिस्क और बढ़ जाता है और फिर पैनिक भी होता है। तो इसलिए अगर खास तौर पर रहता है कि अगर आप ब्रेकआउट से पहले अगर किसी स्टॉक को आइडेंटिफाई करके उसमें एंट्री लेते हैं स्मॉल स्टॉप लॉस के साथ तो फिर ज़्यादा बेटर रहता है। अब इसमें बात करते हैं कि अगर इसमें फ्रेश एंट्री मिल जाती है तो इसमें अगर फ्रेश एंट्री अगर एक सौ चौहत्तर के आसपास मिलती है या एक सौ तिहत्तर के पास तो वो एक बेस्ट बाइंग फिर से रहेगा, अगर कोई बैड न्यूज़ ना आ जाए तो। या फिर ये द्वारा कभी मिल जाता है एक सौ अड़सठ या एक सौ सत्तर का, ये भी एक बहुत अच्छा लेवल रहेगा एंट्री पर्पज से। इसमें टारगेट रहने चाहिए एक सौ बयासी और एक सौ नब्बे, एक सौ सत्तानवे। या फिर अगर मोमेंटम में इसको कैच करना है तो इसको अगर एक सौ अड़सठ के ऊपर कंटिन्यू सस्टेन रहता है, जो इसने पहले दो बार ये रेजिस्टेंस फेस करा है क्योंकि अभी रेजिस्टेंस के पास है, तो वहां पे अगर एक सौ अड़सठ के ऊपर जाता है तो फिर इसमें एक सौ पचहत्तर का स्टॉप लॉस के साथ इसमें ट्रेड प्लान कर सकते हो। इसी सेक्टर का दूसरा स्टॉक है बीपीसीएल जैसे, तो बीपीसीएल में भी यहाँ पे देखिए इसमें भी मोमेंटम है और काफ़ी टाइम से ये साइडवेज है, तो इसमें अगर ये सिक्स हंड्रेड के पास मिल जाता है तो इसको वॉच लिस्ट में रखो। सिक्स हंड्रेड के पास इसमें काफ़ी अच्छा बाइंग लेवल रहेगा बीपीसीएल में, टारगेट इसमें रहने चाहिए सिक्स फिफ्टी और then seven hundred तक के। तो ये अगर कोई स्विंग ट्रेडिंग पर्पज से भी लेता है तो इसमें ये स्टॉप लॉस रहना चाहिए फाइव फिफ्टी का। अगर आप कैश में इसमें लेते हो तो थोड़ा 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 आप इसमें डिप में एंट्री प्लान कर सकते हो। ये स्टॉक अगर आपको याद होगा तो हमने ये पहले भी यहाँ पे डिस्कस किया था, जब ये फोर नाइन्टी के ऊपर निकला था तब हमने ये डिस्कस किया था कि इसमें बड़ा मोमेंटम आ सकता है। तो देखिए आज मैंने आपके साथ आज मार्केट एनालिसिस के साथ साथ आपको ब्रेकआउट स्टॉक्स भी डिस्कस कर दिए। तो साथ में डिस्क्लेमर रहेगा कि आप जो भी आप ट्रेड प्लान करोगे रिस्क रिवॉर्ड के साथ, स्टॉप लॉस के साथ, और अपनी सेल्फ स्टडी जरूर कीजिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ ही डिस्कस करके आप एंट्री लीजिए। तो ये साथ में डिस्क्लेमर रहेगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके ही ज्वाइन कीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।